वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आने वाली अगले मात्र तीन दिनों के अंदर आपको ढोल और नगाड़ा दोनों बजाना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, आप सभी के लिए ऐसी जानकारी लेकर आए हैं कि सुनते ही आप खुशी से नाचने लग जाओगे। दोस्तों, आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आपका घर और परिवार खुशी से पागल हो जाएंगे, क्योंकि अब आप सभी के जीवन में अगले तीन दिनों के अंदर कुछ ऐसी बड़ी घटना, कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होने वाले हैं जिन्हें देखकर आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। लेकिन दोस्तों, यह घटना वास्तव में होकर रहेगा और इन्हें सभी घटनाओं के पीछे दो बड़े दिव्य शक्ति का हाथ है। दोस्तों, यहां दो बड़े दिव्य शक्ति अब आप सभी के जीवन को बदल कर रख देंगे। अब आपको परेशान नहीं होना है, अब आपको चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है दोस्तों, क्योंकि यहां दो बड़ी दिव्य शक्ति आप सभी के ऊपर मेहरबान हो चुका है और आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन में इतनी सारी खुशियां देने वाले हैं जिससे आपकी दुश्मन की रातों की नींद उड़ जाएगी। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। चाहे आप सुबह के जीवन में पैसों की समस्या हो, चाहे आप सभी का कार्य बनते बनते बिगड़ जाता, चाहे आपका दुश्मन आपको परेशान करता हो, चाहे दोस्तों आप सभी के घर में बरकत नहीं हो रही है दोस्तों, अब एक एक परेशानी जड़ से समाप्त होने वाली है। बस आप आज के इस वीडियो को एक बार अंत तक देख लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आज का यह वीडियो नहीं, आप सभी के लिए यह दो देवी का भेजा हुआ एक संदेश है। इस संदेश को आप स्वीकार कीजिए। दोस्तों, इस नजरअंदाज करने की गलती भूल कर भी मत करना, क्योंकि यहां दो देवी देवताओं का आशीर्वाद आप सभी के जीवन में ऐसा है कि आप कई बार मरते मरते भी बचें हैं। जी हां दोस्तों, यह देवी देवता आप सुबह के ऊपर पिछले पांच सालों से अपना नजर बनाए बैठे हैं और दोस्तों, यह दो देवी देवता आपके जीवन में आपकी परीक्षाएं ले रही थीं, लेकिन आपने देवी देवताओं को प्रसन्न कर लिया है और अब आप सभी के जीवन में यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। दोस्तों, दुनिया की कोई भी ताकत यह घटना होने से अब रोक नहीं सकता। बस आप आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी की सच्ची भक्ति है, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, दोस्तों जानकारी के लिए आप सभी को बता दो, सभी लोगों के जीवन में दुख आते हैं, ऐसा कोई इंसान नहीं है जिनके जीवन में कभी दुख नहीं आता है।
लेकिन दोस्तों, दुख के साथ, साहस के साथ डटे रहना कोई आपसे सीखे, आपने कभी भी अपने दुख के समय में हिम्मत को नहीं हारा है। आपने हमेशा भगवान के आगे अपना शीश झुकाए हैं और हमेशा अपने सभी के प्रति अच्छा भाव रखा है। दोस्तों, यही सब के कारण भगवान आप सभी के ऊपर अब मेहरबान हो चुका है और अब आपको कोई नहीं सकता है। अब यह घटना हर हाल में होकर रहेगी। आने वाले बहत्तर घंटे आपके लिए बहुत प्रकार के सुख लेकर आएंगे। आपके मन में यह सवाल गूंज रहा होगा कि आखिर ऐसी कौन सी खुशखबरी हमारे भाग्य में लिखी है, ईश्वर ने हमारी प्रार्थना कैसे सुन ली। इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम में मिलेंगे, तो अपने दिमाग को शांत रखें और ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें। अगर आपको खुशखबरी नहीं मिली तब हमसे कहिए। अगले बहत्तर घंटे के अंदर दो बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही हैं। कहते हैं कि समय से पहले और भाग्य से ज्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता है। जब आपका समय आएगा तभी आपको मिलेगा, लेकिन कुछ लोग अपने भाग्य का लिखा भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसलिए हमने यह ज्योतिष कार्यक्रम खास तौर से बनाया है। अब मत कहना कि हमारी किस्मत खराब है, क्योंकि भगवान का फैसला कभी गलत नहीं हो सकता। अगर यह भविष्यवाणी सच नहीं हुई तो हम भविष्यवाणी करना बंद कर देंगे। हम जो भी जानकारियां देते हैं वह सभी ग्रह गोचर पर आधारित होती हैं और बिल्कुल सटीक होती हैं। मेरी भविष्यवाणी ब्रह्मा जी के कलम के समान है, इसे कोई झुठला नहीं सकता। अगले बहत्तर घंटे में आपका बंद किस्मत का ताला खुलने वाला है। यह चमत्कार न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी करने वाले हैं। आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा, लेकिन यही सत्य है। आज की ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपके लिए कुछ ऐसी जानकारी लेकर आए हैं जिसे जानकर आप खुशी से नाचने लगेंगे। पहले जैसी आपकी नहीं रहेगी, अब आप पहले से कई गुना बेहतर जिंदगी जीने वाले हैं। आपको खुद अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा कि आपके जीवन में इतना बड़ा बदलाव कैसे हो रहा है। आपके ऊपर ईश्वर का हाथ है, इसलिए आपके जीवन में यह बदलाव आ रहा है। आपने पिछले जन्मों में जरूर पुण्य का काम किया होगा, तभी भगवान शनिदेव जी इस जन्म में आपको फल दे रहे हैं। दिल का दरवाजा खोल कर देखिए और दिल खोल कर लीजिए, क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। इस मौके को हाथ से जाने मत दीजिए। पूरी कुंडली का विश्लेषण करने के बाद ही यह ज्योतिष कार्यक्रम तैयार की गई है। आपका दायित्व बनता है कि आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय शनिदेव महाराज जरूर लिखें। इससे आपका आने वाला भविष्य शुभ रहेगा और भगवान शनिदेव जी की कृपा दृष्टि हमेशा आपके ऊपर बनी रहेगी। भगवान शनिदेव जी के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिखें। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि भगवान शनिदेव जी आपके बंद किस्मत के ताले कैसे खोलने वाले हैं और कौन-कौन सी खुशखबरी आपको देने वाले हैं।
ध्यान से ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखिएगा। जैसा कि आपने सुना है, भगवान शनिदेव जी आपकी बंद किस्मत के ताले खोलने वाले हैं। यह बात बिल्कुल सत्य है, क्योंकि भगवान शनिदेव जी का फैसला कभी गलत नहीं हो सकता। आने वाले बहत्तर घंटे में आपको एहसास होगा कि सच में हमारा बंद किस्मत का ताला खुल चुका है। आपके अंदर एक अलग ही जोश और जुनून दिखाई देगा। अगले बहत्तर घंटे में कोई भी बाधा या परेशानी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगी और आप निरंतर अपने जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे। जहां आपको घबराहट या परेशानी हो, वहां भगवान शनिदेव जी को याद करें। इससे आपके ऊपर कोई भी नकारात्मक शक्ति हावी नहीं हो पाएगी। आने वाले समय में धन संपत्ति के मामले में स्थितियां गंभीर रहेंगी, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो भी काम शुरू करें उसे उसी दिन खत्म करें। अगर काम को बाद में करने का विचार आए तो समझ लें कि वह काम हमेशा के लिए पेंडिंग में रह जाएगा। ग्रह गोचर की शुभ स्थिति में यह ग्रह आपको हर तरफ से लाभ दिलाने का प्रयास करेगा। समय हमारे हाथ में जरूर आता है, लेकिन उसका लाभ उठाना बहुत कम लोग जानते हैं। ज्योतिष कार्यक्रम में अंत तक बने रहे। हम आपको बताएंगे कि कौन सा मौका मिलेगा और इसका लाभ कैसे उठाना है। दोपहर से पहले का समय आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन दोपहर के बाद का समय आपके लिए सोने पर सुहागा होगा। अगले बहत्तर घंटे में आपको ऐसा अनुभव होगा कि समय बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। आपको भी समय के साथ चलना है और तेजी से कार्य करना है। फिर देखिए कैसे सफलता और कामयाबी आपकी चौखट चूमती है। आज के दिन आपका भाग्य आपके साथ है। आज आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके सभी प्रयासों में भाग्य आपका साथ देगा। आपको पता है कि मेहनत से ही सफलता मिलती है। आज आप अपने समर्पण की बदौलत कुछ भी हासिल कर पाएंगे। आज ठंड और बुखार से परेशान हो सकते हैं, इसलिए बाहर जाते हुए सावधान रहे। ठंड की समस्या छोटी हो सकती है, लेकिन यह कई दिनों तक आपको परेशान कर सकती है। इसलिए आज की इस महत्वपूर्ण जानकारी को ध्यान से सुने। आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। पूरे बारह करोड़ की संपत्ति आपके हाथ लग सकती है, लेकिन ध्यान रहे, जोश में आकर होश मत खोना और इस मौके को अपने हाथ से जाने मत देना। आने वाले बहत्तर घंटों में आपके जीवन में ऐसी घटनाएं घटने वाली हैं जिन्हें सुनकर आप चौंक जाएंगे। तैयार हो जाइए, क्योंकि आपके लिए एक बहुत बड़ी गुप्त खबर और रहस्यमयी जानकारी लेकर आए हैं। अगले बहत्तर घंटों में यह गुप्त खबर आपको हर हाल में मिलकर रहेगी, क्योंकि ऊपर वाले प्रभु श्री राम जी का आदेश आ चुका है। इस खुशखबरी से आपका जीवन बदल सकता है और आपका भाग्य उदय हो सकता है। यह खुशखबरी प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से ही आपको मिलने वाली है। ऐसी खुशखबरी जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा।
आप खुद कह उठेंगे कि हमारी तो किस्मत खराब थी, हमें तो फूटी कौड़ी भी नहीं मिल रही थी, लेकिन अब इतनी बड़ी खुशखबरी और सरप्राइज कैसे मिल सकता है? यह सब प्रभु श्री राम जी की लीला है। अगले बहत्तर घंटे में आपको दो बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है और पूरे बारह करोड़ की संपत्ति हाथ लगेगी। यह ज्योतिष कार्यक्रम बहुत ही खास और महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे शुरू से अंत तक जरूर देखें। प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से अब आपकी लॉटरी लग चुकी है। अगले बहत्तर घंटों में खुशखबरी का कॉल आने वाला है, इसलिए सभी काम छोड़कर इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखना ना भूले। आपकी टूटी फूटी किस्मत संवर जाएगी। ध्यान रखें, कोई आसपास ना हो तभी ज्योतिष कार्यक्रम देखें और भूल कर भी इस ज्योतिष कार्यक्रम को मिस ना करें, वरना यह बड़ी खुशखबरी आपको नहीं मिल पाएगी और लोग इसका फायदा उठाकर चले जाएंगे। यह खुशखबरी आपकी जिंदगी और भविष्य को बदल सकती है। आपकी कुंडली में कई शुभ योग, राजयोग और धन योग का निर्माण हो रहा है, इसलिए यह खुशखबरी आपको मिल रही है। जी हां, बता दें कि अगले बहत्तर घंटे के अंदर आपको एक बहुत बड़ी गुप्त खबर मिलने वाली है। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, पूरे घर को ताला लगाकर वीडी ज्योतिष कार्यक्रम देखना, कैमरा बिल्कुल खाली हो और आप बिल्कुल अकेले हो, तभी आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू करना। शुरू से अंत तक ज्योतिष कार्यक्रम देखना, ताकि यह मौका और इसका लाभ केवल आपको ही मिले। आपकी बता दें कि मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। अगले बहत्तर घंटों में बहुत बड़ा परिवर्तन और बदलाव होने वाला है, जो सबको चौंका देगा। आपके जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है, जिसे देखकर आपका पूरा परिवार खुशी से झूम उठेगा। आपकी आंखों से खुशी के आंसू बहने लगेंगे, क्योंकि आपके दोनों आंखों से खुशी की गंगा बहने वाली है। मैं मजबूरी में इतनी बड़ी खुशखबरी और सच्चाई बता रहा हूं, वरना यह खुशखबरी आपको कोई नहीं बताता। आज केवल और केवल नसीब वाला ही इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक देख पाएगा, जिनकी किस्मत अच्छी होगी, क्योंकि अब आपकी जिंदगी बदलने वाली है। अब आपकी जिंदगी पहले जैसी नहीं रहेगी। आपके जीवन में खूब सारा धन, दौलत, रुपया, पैसा, गाड़ी, बंगला, घर द्वार, इज्जत, मान, प्रतिष्ठा व अन्य सभी प्रकार के सुख मिलने वाले हैं। अब आप जो चाहेंगे वह खरीद सकते हैं। आपके दुश्मन आपकी तरक्की और कामयाबी देखकर तड़प जाएंगे। उनकी रातों की नींद और दिन का चयन गायब हो जाएगा। प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से आपको बड़े बड़े लाभ, खुशखबरी और सफलताएं मिलेंगी। अब आपके आसपास की सब सभी चीजें बदलना शुरू हो जाएंगी।
आपकी जिंदगी राजाओं की तरह होने वाली है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की चाल पूरी तरह से बदल गई है। जब किसी के जीवन में इतने बड़े बदलाव आते हैं तो खुशी से वह इंसान फूले नहीं समा। अब ऐसा ही आपके जीवन में होने वाला है। जिस इंसान को उम्मीद से ज्यादा मिलने लगता है वह खुशी से रोने लगता है। आप भी खुशखबरी सुनकर पागल मत हो जाना, क्योंकि मुझे पता है इतनी बड़ी खुशखबरी और इतना बड़ा बदलाव आपके जीवन में पहली बार हो रहा है। आपको भी लगेगा कि कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूं, लेकिन यह कोई सपना नहीं है और ना ही कोई अफवाह, यह बिल्कुल हकीकत है। आपके आने वाले बहत्तर घंटों में यह सब सच्चाई का पता लग जाएगा। यह समय खुशियां मनाने और ईश्वर को याद करने का है। भगवान की महिमा और लीला आप अपनी आंखों से देखेंगे। आने वाले बहत्तर घंटों में आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, इसलिए इस महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ऐसा महासंयोग आपकी कुंडली में फिर कब बनेगा इसका कोई ठिकाना नहीं है। जिस चीज के बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था वह चीज अब आपको एक झटके में मिलने वाली है। प्यारे दोस्तों, आपके घर पर एक देवता का साया है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। इस एक देवता का साया आपके घर पर है और आपसे यह एक चीज मांग रहा है। प्यारे दोस्तों, जल्दी से इस देवता का इच्छा पूरा कर दीजिए, नहीं तो आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, पिछले बारह सालों से यह देवता आपके घर में रह रहा है और आपका पूरा परिवार का अच्छे से ख्याल रख रहा है, वरना प्यारे दोस्तों अभी तक आपका जीवन का नामो निशान मिट गया रहता, क्योंकि प्यारे दोस्तों आपके पीछे एक बहुत बड़ा दुश्मन हाथ धोकर पड़ा है। दुश्मन का नाम सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपका दुश्मन पिछले बारह सालों से आपके जान के पीछे पड़े हैं और आपको जान से मारने का प्रयास कर रहा है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको अभी तक छू भी नहीं पाया है, क्योंकि यह एक देवता आपका रक्षा कर रहा है। इस देवता का साया आपके घर पर है और पिछले बारह सालों से यह एक देवता आपका पूरा परिवार का रक्षा कर रहा है और इसके बदले आपसे सिर्फ यह एक छोटी सी चीज मांग रहा है। इस देवता का इच्छा पूरा कर दीजिए, वरना यह देवता आपसे क्रोधित हो जाएंगे, यह देव आपसे नाराज हो जाएंगे और आपका जीवन बर्बाद करके रख देगी, आपका जीवन तहस नहस करके रख देंगे। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर परिवार के साथ कोई घटना ना हो, आपके घर परिवार में किसी के साथ कोई अनहोनी ना हो, तो आप यह एक चीज इस देवता को जितना जल्दी हो सके दे दो, वरना आपका जीवन का अंत निश्चित है। आपका जीवन समाप्त हो जाएगा, आपका जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा।
तो प्यारे दोस्तों, आखिर यह देवता आपसे क्या मांग रहा है, इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी इस ज्योतिष कार्यक्रम में मिलने वाला है। इसीलिए ज्योतिष कार्यक्रम को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखें। प्यारे दोस्तों, आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताएंगे, इसलिए दिमाग को शांत करके और घर का खिड़की दरवाजा बंद करके पूरा ज्योतिष कार्यक्रम देखना। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे और एक एक जानकारी आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें, क्योंकि प्यारे दोस्तों, इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी जुटाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। उसके बाद आपके लिए इतना महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं जो कि बिल्कुल फ्री होता है, और इसके बदले बस आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप मेरे ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें। साथ ही नाग देवता का जो भी सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग कमेंट बॉक्स में जय नाग देवता अवश्य लिखें। नाग देवता के आशीर्वाद से आपका किस्मत चमक जाएगा, यह मैं आपको वचन देता हूं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले बहत्तर घंटे के अंदर सांप भी मारेगा और लाठी भी नहीं टूटेगा। ऐसा भयानक बदलाव होने वाला है। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। प्यारे दोस्तों, यह देवता आपका दुश्मन का नामो निशान मिटा देगा, दुश्मन को रोड पर ले आएगा और आपको दुश्मन से छुटकारा दिलाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही अब होने वाला है और आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुलने वाला है। अब आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुलेगा, यह बात आप लिख करके रख लो। बस आपको यह एक चीज मंदिर में जाकर दान कर देना है, जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, आज वह होगा जो आज से पहले कभी नहीं हुआ है। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसा ही कुछ आपके आंखों के सामने होने वाला है। आपके आंखों के सामने दुश्मन का बर्बादी होगा, दुश्मन आपका पैरों में गिर जाएगा, दुश्मन आपसे हाथ डरकर माफी मांगेंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आपका दुश्मन असली औकात पर आ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, दुश्मन ने आपको जितना तड़पाया है उससे भी ज्यादा अब आपका दुश्मन तड़पेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, दुश्मन का पापों का घड़ा भर चुका, दुश्मन को कोई नहीं बचा सकता है। अब पाप का सजा दुश्मन को मिलकर रहेगा। दुश्मन ने जो पाप किया है उसका सजा दुश्मन को भोगना ही पड़ेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, जो जैसा कर्म करता है उसको वैसा फल भोगना ही पड़ता है, और यही प्राकृतिक का नियम है। इसलिए दुश्मन को सजा मिलकर रहेगा और आपको हर हाल में यह खुशखबरी मिलकर रहेगा। बस आपको बहत्तर घंटे के अंदर नाग देवता के मंदिर में जाकर यह एक चीज दान कर देना है।
प्यारे दोस्तों, मैं आपको लिख कर देता हूं, रातों रात आपका जिंदगी बदल जाएगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, यह नाग देवता पहले से ही आपके ऊपर मेहरबान है, पहले से ही यह नाग देवता आपके ऊपर प्रसन्न है। ऐसे में प्यारे दोस्तों, अगर नाग देवता के मंदिर में यह एक चीज जाकर दान करते हैं तो नाग देवता आपसे अति प्रसन्न होंगे और आपको बहत्तर घंटे के अंदर एक ऐसी खुशखबरी देगा जिसे सुनने के बाद आप बेहोश हो जाएंगे। इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले बहत्तर घंटे के अंदर नाग देवता के मंदिर जाकर एक कटोरी दूध अवश्य चढ़ाएं। मैं आपको लिख कर देता हूं, आपका किस्मत का पासा पलट जाएगा और आपको चारों तरफ से खुशखबरी ही खुशखबरी मिलेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, जिस चीज का इंतजार आप सालों से कर रहे थे वह समय आ चुका है। इंतजार की घड़ियां समाप्त हो चुका है और कामयाबी की घड़ी पास आ चुका है। अब गांव मोहल्ले में आपका ही नाम का डंका बजेगा, अब आपका ही नाम का चर्चा होगा। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको कितनी बड़ी कामयाबी मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपकी कामयाबी देखकर दुश्मन की बोलती बंद हो जाएगा, दोस्त रिश्तेदार सदमे में चला जाएगा। इतनी बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, यह एक देवता परछाई बनकर आपके साथ घूम रहा है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, यह देवता आपको कुछ देना चाहता है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, खुशी मनाने की तैयारी कर लो। अब खुशियां मनाने का समय आ चुका है। यह देवता आपको धन से मालामाल कर देंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, कलयुग में पहली बार ऐसा बड़ा भयानक चमत्कार होने वाला है। प्यारे दोस्तों, इस देव का साया जीवन भर अब आपके ऊपर रहने वाला है। प्यारे दोस्तों, यह देवता आपको एक साथ पांच बड़ी खुशखबरी देंगे। प्यारे दोस्तों, मेरा बात जिन जिन लोगों को मजाक लग रहा है उन लोगों को बता देना चाहूंगा कि यह कोई मजाक नहीं है। इसे मजाक समझने की भूल मत करना, वरना प्यारे दोस्तों जिंदगी भर रोना पड़ेगा, जिंदगी भर आपको खून का आंसू बहाना पड़ेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसा बड़ा बवाल होगा। प्यारे दोस्तों, यह आपका आखिरी मौका है। ऐसा मौका जीवन में फिर कभी नहीं मिलेगा। जीवन में इतना कीमती समय वापस नहीं मी मिलेगा जो समय और मौका इस समय अवधि में आपको मिला है। प्यारे दोस्तों, आखिर वही होगा जो ब्रह्मा ने लिखा है। लेकिन प्यारे दोस्तों, इसमें भी आपको कुछ कर्म करना होगा। अगर आप अपना कर्म करेंगे तो ब्रह्मा ने जो आपका कुंडली में लिखा है वह आपको अवश्य मिलेगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो जो ब्रह्मा ने आपका कुंडली में लिखा है, जो आपका किस्मत में लिखा है, वह भी आपको नहीं मिलेगा।
आपका किस्मत का लिखा भी आपसे दूर चला जाएगा। परंतु अगर आप कर्म करते हैं तो तो आपका नसीब में जो लिखा है वह तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो आपका किस्मत में नहीं लिखा उसे भी मेहनत करके आप हासिल कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, सिर्फ बहत्तर घंटे का समय है, सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर आप अपने किस्मत को बदल सकते हैं। इस समय अंतराल में आप अपना किस्मत बदल सकते हैं या फिर आप अपना किस्मत को बर्बाद कर सकते हैं। अब यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार अगले बहत्तर घंटे का समय को उपयोग करते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर अगले बहत्तर घंटे का समय आप सही से उपयोग करेंगे तो आप राजा बन जाएंगे, यह बात आप लिख करके रख लो। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगर अगले बहत्तर घंटे का समय आप गलत कामों के लिए उपयोग करेंगे तो आप भिखारी बन जाएंगे। इस बात की गारंटी है, आपको भिखारी बनने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं पाएगा। तो प्यारे दोस्तों, आखिर अगले बहत्तर घंटे तक आपको कौन-कौन सा कार्य करना है, कौन-कौन सी सावधानी आपको बरतनी है और कौन-कौन सी गलती करने से आपको बचना होगा, इसके के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर करें। साथ ही प्यारे दोस्तों, कैलाश पर्वत का स्वामी महादेव जी का जो भी सच्चे भक्त इस ज्योतिष कार्यक्रम को देख रहे हैं, उन लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है, नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ था जरूर लिखें। साथ ही प्यारे दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं। इस चैनल पर आपको रोजाना ज्ञानवर्धक जानकारी देखने को मिलेगा। प्यारे दोस्तों, आखिर कौन है यह एक देवता जो आपका परछाई बनकर खड़ा है, जो परछाई बनकर आपके साथ घूम रहा है? आखिर यह देवता आपसे क्या चाहता है? किस वजह से यह देवता आपके आसपास घूमते रहता है? आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आपको बता, जो जैसा कर्म करता है उनको वैसा ही फल मिलता है, परंतु कर्म का फल सभी को मिलता है। जो बुरा कर्म किया रहता है उसके साथ परछाई बनकर यमराज घूमते हैं और उसे सजा देते हैं। लेकिन जो व्यक्ति अच्छा कर्म करते हैं उनके साथ देवों का देव महादेव जी रहते हैं, उसके ऊपर महादेव जी का साया रहता है। और आपने भी बहुत अच्छे अच्छे कार्य किए हैं, अपने लोगों का बहुत ज्यादा मदद किया है। आप कभी भी बेवजह किसी से लड़ाई झगड़ा करते हैं। आप भगवान पर भी विश्वास रखते हैं, आप लोगों के दिलों में बसते हैं और जो लोगों के दिलों में बसते हैं वह इंसान महादेव के दिलों में बसते हैं। और यही कारण है कि महादेव जी आपके साथ परछाई बनकर रहते हैं। इसीलिए महादेव जी का साया हमेशा आपके ऊपर रहता है। और अब महादेव जी ने एक बहुत बड़ा फैसला ले लिया है, सुनेंगे तो आपका होश उड़ जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। महादेव जी ने आपके लिए बहुत बड़ा फैसला लिया है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में बहुत गरीबी झेले हैं, आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुख और कष्ट सहे हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, अब और नहीं, अब समय आ चुका है बदलाव का।
अब आपका समय का पहिया घूमने वाला है, अब आपका जीवन का परिवर्तन होने वाला है और आप करोड़पति बनने वाले हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, महादेव जी के आशीर्वाद से अब आप करोड़ों का मालिक बनने वाले हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, इसके लिए आपको पूरा ज्योतिष कार्यक्रम आखिरी तक देखना होगा। प्यारे दोस्तों, यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होगा। बस आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक बार पूरा देख लीजिए। प्यारे दोस्तों, महादेव के आशीर्वाद से आपका घर धन दौलत से भर जाएगा। महादेव जी के आशीर्वाद से आपको कलयुग की सारी खुशियां मिलेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, महादेव जी का आशीर्वाद जब किसी व्यक्ति पर पड़ जाता है तो उसका झोली खाली नहीं रहता है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका झोली पूरी तरह से भर जाएगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, ध्यान रहे, अगले बहत्तर घंटे तक आपको किसी से भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। बहत्तर घंटे तक आपको अपना दिमाग को पूरा शांत रखना से किसी भी प्रकार की वाद विवाद में आपको नहीं पड़ना है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, बहत्तर घंटे तक महादेव जी का नजर आपके ऊपर बना रहेगा। ऐसे में प्यारे दोस्तों, अगर आपसे कोई गलती हो जाता है तो महादेव जी आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके सपनों पर पानी फिर जाएगा। इस बात का ध्यान रखना। प्यारे दोस्तों, आपको कुंडली देखकर बागेश्वर बाबा खुद हैरान हो चुके हैं, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में एक पुरुष और दो औरतों के नाम निकला है जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। यह तीनों लोग मिलकर आपका जीवन बर्बाद करना चाहता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। यह तीनों लोग मिलकर आपका मौत का षड्यंत्र रच रहा है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले चार दिनों में आपके साथ बहुत बड़ा भयानक घटना होने वाला है। बहुत बड़ा भूचाल आपकी जिंदगी में आने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। यह पुरुष और दोनों औरत मिलकर आपका जीना हराम कर देगा। प्यारे दोस्तों, मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, इन तीनों लोगों से दूरी बना लीजिए, इन तीनों लोगों से सावधान हो जाइए, वरना प्यारे दोस्तों, आपका पूरा जिंदगी बर्बाद हो जाएगा, आपका पूरा जिंदगी मिट्टी में मिल जाएगा। इस बात की फुल गारंटी है प्यारे दोस्तों, आपका पूरा जीवन नरक का सम्मान हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे हाथ जोड़कर विनती है, इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय मां भद्रकाली अवश्य लिखें। साथ ही प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो इससे मुझे बहुत खुशी मिलेगा। साथ ही प्यारे दोस्तों, आप हमारे ज्योतिष कार्यक्रम को सबसे पहले देख पाएंगे और हमारा महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम का लाभ उठा पाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, ये तीनों लोग मिलकर आपके ऊपर तो हमला करेंगे ही करेंगे, लेकिन यह तीनों लोग यही नहीं रुकने वाला है। ये तीनों लोग एक कदम और आगे बढ़ाएंगे और आपका पूरा परिवार के ऊपर हमला करेंगे, आपके पूरे परिवार के ऊपर जादू टोना करेंगे और आपका पूरे परिवार को भी बर्बाद करके रख देगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे, ऐसा ही कुछ यह तीनों लोग मिलकर आपके परिवार के साथ करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यह तीनों लोग मिलकर आपका परिवार को अपने माया जाल में फंसना शुरू कर दिया है और इस बात की आप लोगों को जरा भी खबर नहीं है। आप इस बातों से पूरी तरह से अनजान हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बताते हैं कि यह बात सुनकर आपको बहुत ज्यादा हैरानी होगा कि यह औरत आपके आसपास ही रहती है और एक औरत तो आपके घर में ही बैठा हुआ है और यह एक पुरुष आपके रिश्तेदार में है जो आपको पूरी तरह से बर्बाद करने का प्लानिंग कर चुका है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको जो बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। बस आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है। प्यारे दोस्तों, खुशखबरी सुनकर बेहोश हो जाओगे, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। लेकिन प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को आपको शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा। ज्योतिष कार्यक्रम बिल्कुल भी मिस मत करना, वरना प्यारे दोस्तों, ये दो औरत और एक पुरुष आपके ऊपर नजर गड़ाए बैठा है। ये तीनों लोग मिलकर आपका जान ले लेगा। अगर अपना खैरियत चाहते हो तो वायो आपको पूरा देखना होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, ये तीनों दुश्मन मिलकर आपके ऊपर जादू टोना कर रहा है और एक अघोरी बाबा से भी जादू टोना करवा रहा है और आपके ऊपर किस प्रकार से जानलेवा हमला करना है, किस प्रकार से आपका परिवार को बर्बाद करना है, किस प्रकार से आपका परिवार को रोड पर लेकर आना है, इन सभी के बारे में प्लान कर चुका है, इन सभी के बारे में षड्यंत्र रच चुका है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, सिर्फ चार दिन बचा हुआ है। चार दिनों के अंदर आपको सावधान हो जाना है, नहीं तो प्यारे दोस्तों, यह तीनों दुश्मन मिलकर आपके ऊपर बहुत बड़ा हमला करेंगे और आपका जिंदगी तबाह करके रख देंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस घटना से आपको बचाना है, इस घटना से बचने की जरूरत है आपको। तो प्यारे दोस्तों, इस घटना से आप कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। साथ ही प्यारे दोस्तों, आपको यह भी बताएंगे कि इन तीन दुश्मन का असली नाम क्या है और क्यों आपके पीछे पड़े हैं, यह तीनों लोग आपसे क्या चाहते हैं, इसके बारे में अच्छा विश्लेषण करने वाले हैं और आपको एक एक जानकारी सटीक बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह जो तीनों दुश्मन आपके पीछे पड़ा है, यह तीनों दुश्मन आपका बहुत पुराना दुश्मन है। ये तीनों लोग पिछले आठ सालों से आपके जान के पीछे पड़े हैं, पिछले छह सालों से। ये तीनों लोग मिलकर आपके ऊपर कई बार जादू टोना किया है, कई बार आपके ऊपर जादू टोना करके आपका काम बिगाड़ने का प्रयास किया है और कई बार आपका दुश्मन अपना मकसद में कामयाब भी हुआ है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, कई बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि आप जो काम कर रहे हैं वह काम पूरा होते होते रह गया होगा, वह काम पूरा होने ही वाला था, तब तक कोई मुसीबत ऐसा आपके जीवन में आ गया जिस वजह से आपका वह काम पूरी तरह से बिगड़ गया और आप यह सोचकर ऐसी घटना को भुला देते हैं कि हमारा किस्मत ही खराब है, शायद इसीलिए यह काम पूरा नहीं हो पाया, शायद इसीलिए यह काम पूरा होते होते रह गया। लेकिन आप कभी इसके ऊपर अच्छे से जांच पड़ताल नहीं करते हैं, कभी भी इसके ऊपर आप अपना ठोस कदम नहीं उठाते हैं कि आपके साथ अचानक ऐसे कैसे हो सकता है, इसका मुख्य कारण क्या है, किस वजह से आपके साथ अचानक इतना बड़ा और भयानक घटना हुआ, इसके बारे में आपने बिल्कुल भी कोई भी जांच पड़ताल नहीं किए। जिस आपके साथ ऐसा घटना हुआ था उस समय अगर आप किसी अघोरी बाबा से मिलकर यह पता लगाते कि आखिर अचानक आपके साथ ऐसा बड़ा घटना कैसे हुआ, तो आपको इस बारे में पूरा जानकारी मिल जाता और आप बहुत पहले इन लोगों से सतर्क हो जाते, बहुत पहले इन लोगों से आप सावधान हो जाते और अब आपको इन लोगों से कोई भी खतरा देखने को नहीं मिलता, इन लोगों से आपको बिल्कुल भी खतरा नहीं रहता और अभी तक आप अपने जीवन में काफी आगे बढ़ गए रहते। लेकिन प्यारे दोस्तों, जो हो गया सो हो गया, अब उसके लिए रोना रोने से कुछ नहीं होने वाला है। अब आगे क्या करना है इसके बारे में सोचिए। प्यारे दोस्तों, ये तीनों लोग आपका दुश्मन है जो आपका जिंदगी बर्बाद करना चाहता है और यह एक देवी हमेशा आपकी जान की रक्षा कर रही है। इस देवी की कृपा से आपका किसी ने बाल भी बांका नहीं कर पाया है, वरना प्यारे दोस्तों अभी तक आपका जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो गया रहता, अभी तक आपका जिंदगी मिट्टी में मिल गया रहता। आप बहुत किस्मत वाले हैं, बहुत भाग्यशाली हैं जो आपके ऊपर इस देवी मां की आशीर्वाद है। प्यारे दोस्तों, देवी मां भद्रकाली की कृपा से आपका जीवन सही सलामत है, वरना प्यारे दोस्तों बहुत पहले ही आपका मौत हो गया रहता। लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि प्यारे दोस्तों इन लोगों का नाम आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं, जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, जो आपका सबसे बड़ा शत्रु है, उसका नाम आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताएंगे, ताकि इन लोगों से आप सावधान रह सके, इन लोगों से आप बचकर रह सके, ताकि इन लोगों का काली नजर आपके ऊपर ना पड़े और आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करें।
तो प्यारे दोस्तों, जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है उस पुरुष का नाम आर अक्षर से शुरू होता है और जो दो औरत आपका दुश्मन है उसका नाम पी और एस अक्षर से शुरू होता है। तो प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में कोई भी ऐसा व्यक्ति है तो उनसे दूरी बना लें, नहीं तो आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा, आपका जिंदगी नरक के समान हो जाए। इस बात का ध्यान रखना। प्यारे दोस्तों, दस बड़ी इच्छाएं पूरी होगी, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, पूरा ज्योतिष कार्यक्रम ध्यान से देखना और पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अंत तक देखना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर पांच बड़ी खुशखबरी और पांच बड़ा गुड न्यूज मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, खुशखबरी बहुत ही तूफानी है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपका नाम का पर्चा बन चुका है और यह पर्चा बागेश्वर बाबा ने खुद बनाया है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। खुद बागेश्वर बाबा ने अपने हाथों से यह पर्चा बनाया है, इसलिए प्यारे दोस्तों, यह पर्चा गलत नहीं हो सकता है। प्यारे दोस्तों, अगले बहत्तर घंटे के अंदर आपके जीवन में एक बड़ी अद्भुत घटना होने जा रहा है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपकी कुंडली में एक ऐसा योग का निर्माण हो चुका है जिसके बारे में सुनकर आपका होश ठिकाने आ जाएगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, अंत में होगा वही जो आप चाहते हैं। प्यारे दोस्तों, जान के लिए आपको बताते हैं, बालाजी महाराज के आशीर्वाद से आपकी कुंडली में तीन महायोग का निर्माण हो चुका है। इसे मजाक समझने की गलती मत करना, वरना प्यारे दोस्तों जिंदगी भर पछताते रहोगे, जिंदगी भर खून का आंसू रोना पड़ेगा। यह बात लिखकर रख लो प्यारे दोस्तों। आपको बता दें, मेरा भविष्यवाणी गृह गोचर के आधार पर आधारित होता है, जो कि कभी गलत नहीं होता है। प्यारे दोस्तों, अब आपका जीवन का असली खेल शुरू होने वाला है। अब आपका जीवन में बड़ा टहलका मचने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपकी सुखी संसार उजड़ने वाला है। ऐसा भयानक घटना आपके जीवन में दस्तक देने जा रहा है। अगर इस भयानक घटना से बचना चाहते हैं तो सब काम धंधा छोड़कर पहले इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखें। प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको एक ऐसा गुप्त राज बताने वाले हैं जिसे जानकर आप इस घटना से बच सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे और एक एक घटना के बारे में आपको विश्लेषण करके बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखना। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, इतना अच्छा और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम बनाने में बहुत मेहनत लगता है और आपको ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करने में एक सेकंड भी नहीं लगेगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें। प्यारे दोस्तों, ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम बार बार नहीं बनता है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खसरा महत्वपूर्ण साबित होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर जो खेल आपका कुंडली में शुरू होने वाला है, ऐसा खेल कलयुग में पहली बार होने जा रहा है। ऐसा खेल आप जीवन में कभी नहीं देखे होंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह जो आपका कुंडली में चमत्कारी खेल होने वाला है, यह खेल पूरे पचास साल बाद आपका कुंडली में होने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर समय रहते आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा नहीं देखते हैं तो आपका जिंदगी तबाह हो जाएगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, समय रहते इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लीजिए, आपका जीवन स्वर्ग बन जाएगा। आपको कलयुग में स्वर्ग जैसा खुशी मिलेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, प्रभु श्री राम जी ने आपके लिए भेजा है गुप्त संदेश। ये गुप्त संदेश सुनते ही आप खुशी से नाचने लगेंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों, खुशखबरी ही प्रभु श्री राम जी ने आपके लिए ऐसा भेजा है कि सुनकर आपका दिल नाचने का करेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, कलयुग में इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, प्रभु श्री राम ने जो खुशखबरी आपके लिए भेजा है, सुनकर आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अगले बहत्तर घंटे के अंदर खुशखबरी ही ऐसा मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, एक दो करोड़ नहीं बल्कि पूरे पचास करोड़ रुपए हाथ लगेगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, पूरे पचास करोड़ रुपए आपको मिलने वाला है। इतनी बड़ी रकम आपको सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर मिलने वाला है। बस आपको प्रभु श्री राम का यह संकेत समझना होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, प्रभु श्री राम का यह संकेत जो भी व्यक्ति समझ लेगा उसका किस्मत ही बदल जाएगा और वह व्यक्ति करोड़पति बन जाएगा। इस बात की गारंटी तो प्यारे दोस्तों, प्रभु श्री राम का ऐसा कौन सा संकेत है जिसे आपको पहचान की जरूरत है, इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, ध्यान रहे, चाहे कुछ भी हो जाए, परंतु यह राज की बात किसी को पता नहीं चलना चाहिए। यह राज की बात राज ही रहना चाहिए। जी हां प्यारे दोस्तों, यह राज की बात किसी के कानों तक नहीं जाना चाहिए। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर प्रभु श्री राम का सेवक श्री हनुमान जी आपके घर दस्तक देने वाले, प्रभु श्री राम का सेवक हनुमान जी का चरण आपके घर आंगन में पड़ने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपसे विनती करना चाहेंगे कि अपने घर की साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। घर की साफ सफाई में बिल्कुल भी कमी नहीं होना चाहिए। किसी भी प्रकार की गंदगी घर में नहीं होना चाहिए। घर का एक एक कोना अच्छे से साफ होना चाहिए, नहीं तो प्यारे दोस्तों आपका जीना हराम हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब जो आपके साथ होने वाला है सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपके साथ एक भयानक घटना घटित होने वाला है। यह भयानक घटना आपका जिंदगी तबाह करके रख देगा।
इसीलिए प्यारे दोस्तों, जिंदगी में यह एक गलत मत करना जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है और आपके घर में प्रभु श्री राम का सेवा का हनुमान जी दस्तक देने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यह बात आप अच्छे से जान लीजिए, प्रभु श्री राम का सेवक हनुमान जी का चरण जैसे ही आपके घर में पड़ेगा, आप सभी का घर बिल्कुल ही स्वर्ग जैसा बन जाएगा। दोस्तों, घर में बरकत भी होगा और घर में सुख शांति भी बनी रहेगी। लेकिन इसके लिए आपको मंगलवार या फिर शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर एक पान का बीड़ा चढ़ा दें और अपने शत्रु का नाम बोल दें। फिर देखिए आप सभी का जीवन कैसे बदलता है। जी हां दोस्तों, उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। फिर मिलते ही नहीं वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।